Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज का टॉपिक है what is internet, internet कैसे वर्क करता है उसके बारे में है। इसके पहले मैंने आपको सारे कंप्यूटर क्या कंप्यूटर कंप्यूटर नेटवर्क क्या है वो मैंने आपको समझा दिया था, कैसे वर्क करता है ये सब कुछ मैंने उसके टाइप्स मैंने आपको समझा दिए थे। टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क कौन कौन से है, wide area network, metropolitan area network और लैन आपको समझा दिया है पूरा। मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हो, राइट। तो आज हम what is internet वो सीखेंगे। तो Internet क्या है, तो देखिए the internet is a type of world wide computer network. तो Internet एक ऐसी चीज़ है जो पूरे वर्ल्ड वाइड फैला हुआ है कंप्यूटर नेटवर्क के थ्रू। Internet पूरे वर्ल्ड में आप जहाँ उसको यूज़ करना चाहो कर सकते हो। आज तो आजकल तो सभी लोग Internet यूज़ कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी के साथ सब लोग आगे बढ़ गए हैं। Internet उसको समझाने की अब किसी को ज़रूरत नहीं है, सबको पता ही है क्या होता है Internet. जस्ट आपको डेफिनेशन इसकी पता होनी चाहिए कि Internet क्या है, वो मैं आपको बता देती हूँ। बाकी इसके यूज़ क्या क्या हैं उसको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सबको पता ही है Internet से आप क्या क्या कर सक क्या क्या कर सकते हो, राइट। तो the internet is a collection of infinite number of connected computer. तो Internet क्या है कि बहुत सारे कंप्यूटर को कनेक्ट किया हुआ है, पूरे वर्ल्ड के साथ बहुत सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट किया हुआ है, जिसके थ्रू आप अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, देख सकते हो सारी इंफॉर्मेशन को। जितना आप रिसोर्स जितना एक्सेस करना चाहो आप Internet के थ्रू कर सकते हो। तो वही है, Internet को कनेक्ट किया गया हुआ है सारे जितने भी कंप्यूटर्स हैं उनके साथ पूरे वर्ल्ड में, राइट। तो ये Internet है। देखिए मैं आपको ड्राइंग के थ्रू समझाती हूँ। तो देखिए ये पीसी है और ये सर्वर है, ये वायरलेस लैपटॉप है, स्मार्टफोन है, आप कुछ भी ले लो, या पीसी हो गया, आपका कोई सर्वर हो गया, लैपटॉप हो गया जिसमें तार नहीं कनेक्ट है फिर भी उसमें आपका नेट चलता है, राइट। तो वो किसकी वजह से, क्योंकि इतने पूरे वर्ल्ड में इतना कनेक्ट है कंप्यूटर और इतना सारे ये सब आपने देखे होंगे टावर्स लगे हैं, राउटर्स लगे हैं, जिसकी वजह से आपको Internet को एक्सेस करने में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो देखिए सबसे पहले आ, सबसे पहले Internet का कुछ नाम था अर्पानेट करके, उसे यूएस में सबसे पहले आ, उन्होंने डेवलप किया था अर्पानेट, अपने काम के लिए उन्होंने इसको डेवलप किया था। जस्ट उनको कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी होगी या किसी को डेटा भेजना होगा तो सबसे पहले यूएस में अर्पानेट करके उन्होंने डेवलप किया था। तो फिर वो आगे बढ़ के टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ती गई उसका नाम उन्होंने Internet दे दिया। अब वो पूरे वर्ल्ड में यूज़ होता है कंप्यूटर नेटवर्क के थ्रू थ्रू राइट। तो कंप्यूटर नेटवर्क के थ्रू वो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में वो कनेक्टेड है, फिर उस, इसी वजह से उसका नाम पड़ गया Internet, राइट। तो देखिए वायरलेस आप लिंक कर सकते हो, राउटर या वायर्ड लिंक से, राइट, किसी से भी आप एक्सेस कर सकते हो। अब तो एक फ़ोन में आप जितना चाहो Internet एक्सेस कर सकते हो, राइट। आपका स्मार्टफोन होगा, उसके अंदर आप जो भी देखना चाहो आप देख सकते हो Internet के माध्यम से, राइट। देखिए आपका होम नेटवर्क हो गया, आप घर पे चला रहे हो, या मोबाइल नेटवर्क हो गया, होम नेटवर्क है, मोबाइल उसमें काम हो रहा और तो देखिए इस तरह से सारे नेटवर्क वर्क करते हैं। या तो आपके कॉलेज में देख लीजिए, आपका एक ही राउटर से बहुत सारे कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं, राइट। या होम नेटवर्क हो गया, मोबाइल नेटवर्क हो गया। मोबाइल नेटवर्क किससे वर्क करता है? एक टावर लगा होता है जिसकी वजह से आप वायरलेस ही वायरलेस ही कनेक्शन अपना मोबाइल में सेटअप कर पाते हो। आपका नेटवर्क बताता है, राइट, फ़ोन में, उसकी वजह वो किसकी वजह से होता है? ये आपके जो बाहर नेटवर्क्स लगे होते हैं बड़े-बड़े, वो क्या कर रहे होते हैं, ये जो कंप्यूटर नेटवर्क है आपका जो पूरे वर्ल्ड में जुड़ा हुआ है, इसकी वजह से ये डायरेक्ट टावर में आता है, फिर आपके फ़ोन में आप कनेक्ट करते हो, राइट। उसकी वजह से आपका कनेक्शन वायरलेसली आप कर पाते हो। और अगर आपके कॉलेज में लगा हो तो आपने देखा होगा कॉलेज में एक इथरनेट वायर लगा होता है, उससे वो किससे कनेक्ट होता है, राउटर से कनेक्ट होता है। या रीजने किसी किसी कॉलेज में रीजनेबल आईएसपी लगा होता है, ग्लोबल आईएसपी लगा होता है। ये मैं ये कंप्यूटर नेटवर्क के ही सारे टॉपिक हैं। ये आगे जब हम पढ़ेंगे प्रोटोकॉल्स, ये टीएसपी, आईएसपी सारे इससे कनेक्ट होते हैं Internet से, वो मैं आपको समझाऊंगी ये क्या होता है। अभी जस्ट ये समझ लीजिए, इनसे कनेक्ट होके आपका Internet प्रोवाइड करता है, राइट। तो ये है Internet के बारे में।